आज हम युगपत समीकरण को हल करने के लिए प्रतिस्थापन विधि का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर हमको दो समीकरण दिए गए, x माइनस वाई बराबर चार, इसको हमने मान लिया समीकरण नंबर एक है ये, और three x plus two y बराबर ट्वेंटी सेवन, ये हमारा समीकरण नंबर दो है। प्रतिस्थापन विधि में करते क्या है कि x का मान या तो y के पदों में लिख लेते हैं या y का मान x के पदों में लिख लेते हैं। इसी तरह किसी एक में करते हैं, जैसे हम इसमें करते समीकरण नंबर एक में, लेकिन हमें यह ध्यान रखना है कि जैसे हम इस समीकरण का प्रयोग करेंगे तो x का मान y के पदों में निकालना कठिन लगेगा, थोड़ा समीकरण थोड़ा हल करने में दिक्कत आएगी, तो हम आसान वाला यूज करते हैं। जैसे यहाँ पर x का मान y के पदों में निकालना आसान है, तो समीकरण एक से x का मान y के पदों में लिखने पर, क्योंकि माइनस वाई का पक्षांतर होगा तो तब जाएगा प्लस वाई हो जाएगा। तो हम समीकरण एक से x का मान जो y के पदों में लिखने पर, तो हम x को एक तरफ कर देंगे, y को हम दूसरी तरफ ले जाएँगे। तो माइनस वाई जब बराबर के उस तरफ जाएगा यानी पक्षांतर होगा, तो माइनस चिन्ह क्या हो जाएगा, प्लस में बदल जाएगा, है ना। जब भी हम पक्षांतर करते हैं यानी कोई भी संख्या बराबर के इधर उधर जाती है तो उसके चिन्ह में परिवर्तन हो जाता है, प्लस का माइनस हो जाता है, माइनस का प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर ये x, ये माइनस है, बराबर के उस तरफ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, चार हमारा पहले से था तो फोर प्लस वाई। सुविधा के लिए इसको हम समीकरण नंबर तीन मान लेंगे। अब क्या करेंगे, x का मान हमें मिल गया y के पदों में, इस x का मान उठाकर समीकरण दो में रख देंगे। क्योंकि हमने एक से निकाला ना, इसलिए हमको दो में रखना पड़ेगा। यदि हम दो से निकालते तो समीकरण एक में मान रख देते। तो हम ये x का मान जो हमने समीकरण एक से निकाला है, इसको हम कहां पर रख देंगे, समीकरण दो में रख देंगे। तो x का यह मान समीकरण दो में रखेंगे तो x का मान कितना है, फोर प्लस वाई, यानी जहां पर x है वहां पर वहां पर हम फोर प्लस वाई रख देंगे। तो तीन ये पहले से था, x की जगह हमने फोर प्लस वाई रखा, तो हम ब्रैकेट का यूज कर लेते हैं, four plus y plus two y बराबर ट्वेंटी सेवन या सत्ताईस। अब इसको हल करते हैं, ब्रैकेट के आगे कोई चिन्ह नहीं लगा तो तीन का गुणा चार में करेंगे, तीन चौके बारह, तीन गुणा वाई में होगा तो प्लस का तीन वाई प्लस का दो वाई और बराबर सत्ताईस से ट्वेंटी सेवन।
अब ये तीन वाई और प्लस टू वाई, इन दोनों को हम जोड़ देंगे। तो तीन वाई में दो वाई जुड़ेगा तो हो जाएगा पाँच y, five y, three y plus two y, five y. ये प्लस का ट्वेल्व है, जब बराबर के उस तरफ़ जाएगा तो माइनस हो जाएगा हमारा, पक्षांतर कर रहे हैं तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन पहले से था, ये बारह हमारा इस तरफ़ जाएगा तो प्लस का था तो माइनस का हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस का बारह। तो five y equal to twenty seven में हम ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सत्ताईस में बारह घटा देंगे तो हमारा निकल आएगा पंद्रह। अब ये फाइव वाई बराबर पंद्रह है, पाँच गुणा वाई, ये गुणा के रूप में वाई का मान निकालेंगे तो पाँच इसके नीचे जाएगा, यानी भाग हो जाएगा, या दोनों पक्षों में पाँच का भाग कर सकते हैं। तो पाँच क्या जाएगा, पंद्रह के नीचे जाएगा, तो y बराबर हमारा हो जाएगा पंद्रह बटे पाँच, पंद्रह पाँच का भाग दे पाँच तिया पंद्रह, तो y का मान हमारा तीन निकल आया। अभी जो y का मान हमें तीन निकाला उसको चाहे समीकरण एक रख दें, चाहे समीकरण दो में रख दें और चाहे समीकरण तीन में रख दें। तो चूँकि तीन में निकालना आसान रहेगा इसलिए हम समीकरण तीन में रख देते हैं। तो y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तो समीकरण जो तीन था वो था हमारा x बराबर फोर प्लस वाई, तो फोर प्लस वाई और y का मान कितना निकाला हमने, तीन निकाला, तो यहाँ पर तीन रख दिया। अब चार में तीन जोड़े चार तीन सात, four plus three that is equal to seven, तो x equal to seven, तो हमारा मान निकल आया, x का मान सात निकल आया, y का मान तीन निकल आया। यही युगपत समीकरण का हल है। अब हमें three x plus two y बराबर zero, two x plus y बराबर माइनस वन, इन समीकरण को हल करना है। हल करने का अर्थ होता है x और y का मान हमको ज्ञात करना है। तो इसको हम प्रतिस्थापन विधि से हल करते हैं। इसको हमने मान लिया समीकरण नंबर एक और ये समीकरण नंबर दो है। अब जैसे हमने पिछले सवाल में किया था, x का मान y के पदों में या y का मान x के पदों में ज्ञात कर लेते हैं, जिसमें हमें आसानी होती है। तो समीकरण दो से y का मान x के पदों में ज्ञात करने पर, यदि हम x के पदों में y का मान निकालें तो बटे में दो चला जाएगा, इसलिए y का मान निकालते हैं x के पदों में। अब हम समीकरण दो से y का जो मान है वो x के पदों में लिखते हैं, यानी अब इसका पक्षांतर करना पड़ेगा, y हमारा इस तरफ रहेगा तो y बराबर हो जाएगा माइनस एक, ये प्लस का टू एक्स इस तरफ आएगा तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, तो ये y का मान मिल गया x के पदों में। अब इस y का मान उठा के हम समीकरण एक में रख देंगे, क्योंकि हम दो से निकाला इसलिए हम किसमें रखेंगे, एक में रखेंगे। इसको हम समीकरण नंबर तीन मान लेते हैं। तो y का जो यह मान है इसको समीकरण एक में रखने पर तो तीन x plus two, three x plus two. अब y की जगह क्या रख देंगे, ये रख देंगे। तो कोष्टक लगा दिए, ब्रैकेट लगा दिए, minus one minus two x बराबर जीरो था, बराबर जीरो रख दिया। हमने क्या किया, जो y का ये मान है वो उठाकर हमने यहां पर रख दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा तीन एक्स, ये प्लस और ये माइनस का प्लस गुणा माइनस माइनस होगा, दो एक कम दो, टू वन जा टू, माइनस का टू, फिर प्लस और ये माइनस, तो प्लस माइनस का माइनस, दो में दो का गुणा दो दूनी चार, टू टू जा फोर, एक्स हो जाएगा बराबर जीरो। ये प्लस थ्री एक्स, ये माइनस फोर एक्स एक साथ रख लेंगे, three x minus four x, ये माइनस टू को हम बराबर के उस तरफ ले जाएंगे, यानी पक्षांतर करेंगे, तो माइनस चिन्ह है उस तरफ जाए प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू। अब three x minus four x, यहाँ पे माइनस साइन बड़ा है यानी आंसर किसमें आएगा, यहाँ पे माइनस में आएगा। थ्री एक्स में जब माइनस फोर एक्स जाएगा तो आएगा माइनस का एक्स बराबर दो। अब दोनों माइनस एक का गुणा कर देते हैं, दोनों पक्षों में माइनस एक का गुणा कर देंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस का ये माइनस हो जाएगा, तो जो x की वैल्यू निकलेगी वो माइनस दो निकल आएगी। हमने क्या किया, दोनों पक्षों में माइनस एक का गुणा कर दिया, तो माइनस एक का गुणा करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जैसे एक एकम एक, एक्स एकम एक्स, दो एकम दो, लेकिन चिन्ह बदल जाएगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा और ये प्लस का माइनस हो जाएगा, तो हमारा x का मान माइनस दो निकल आया। अब इस x के मान को चाहे एक में रख दें, चाहे दो में रख दें, चाहे तीन में रख दें, तो तीन में निकालना आसान रहेगा, इसलिए x का जो मान निकला वो हम समीकरण तीन में रख देते हैं। तो यहां पर x की क्या रख दें, माइनस दो रख देंगे, y is equal to minus one minus two, और x की जगह हम रख देंगे माइनस दो, तो ये हो जाएगा माइनस का दो, तो हो जाएगा y is equal to minus one, minus minus का गुणा होगा प्लस हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, दो दूनी चार, प्लस का चार आ गया, ये प्लस का बड़ा है, चार में से घटा दें तीन आ जाएगा, तो y का मान जो हमारा निकल आएगा वो हमारा तीन निकल आएगा। यानी जो युगपत समीकरण का हल हो जाएगा वो हो जाएगा x equal to minus two और y equal to three.
अब हमें इन समीकरणों को हल करना है। समीकरण को हल करने का मतलब है x और y जो चर संख्या उसका मान ज्ञात करना है। अभी तक हम जो सवाल लगा रहे थे उसमें चर संख्या एक तरफ थी और चर हमारा दूसरी तरफ था, तो उसी फॉर्म में हम इसको चेंज कर लेते हैं, मानक रूप में लिख लेते हैं उसी रूप में। तो हो जाएगा टू एक्स माइनस का फाइव वाई, ये माइनस का सोलह बराबर के उस तरफ जाए तो प्लस का सोलह हो जाएगा, सोलह सिक्सटीन, ये समीकरण नंबर एक हो गया हमारा। इस तरह ये हो जाएगा three x plus four y minus एक उस तरफ जाए तो प्लस का एक हो जाएगा। ये समीकरण नंबर हो गया दो हमारा। अब हम करते क्या है, समीकरण एक से x का मान y के पदों में ज्ञात कर लेते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार कर सकते हैं, y का मान x के पदों में लिख सकते हैं, या समीकरण दो से x का मान y के पदों में लिख सकते हैं, या y का मान x के पदों में लिख सकते हैं, जिसमें हमें आसानी होगा हम वैसा कर सकते हैं। तो यहां पर समीकरण एक से x का मान y के पदों में लिखना है, तो हम y का पक्षांतर कर देंगे, x हमारा एक तरफ रहेगा तो हो जाएगा टू एक्स, ये बराबर है सोलह है, माइनस फाइव वाई उस तरफ जाए तो प्लस का हो जाएगा, तो इसके लिख देंगे फाइव वाई प्लस का सिक्सटीन या सिक्सटीन प्लस फाइव वाई। ये हमने समीकरण नंबर तीन मान लिया। लेकिन हमें x का मान ज्ञात करना है ना, तो हम क्या करेंगे, दो में x का गुणा हो रहा है तो x का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, दो का पूरे में भाग कर देंगे, यानी बटे में दो चला जाएगा, तो हमारा x बराबर हो जाएगा five y plus sixteen upon two. यही हमारा समीकरण नंबर तीन मान लेंगे हम इसको। अब ये जो हमारा x का मान प्राप्त हुआ है इसको हम समीकरण दो में रख देंगे, क्योंकि हमने एक से निकाला है, समीकरण एक से x का मान y को पदों में लिखा है, तो एक से निकाला कहां पे रखेंगे, दो में रखेंगे। ये दो से निकालेंगे मान तो एक में रखेंगे। तो इस x का ये जो मान प्राप्त हुआ है इसको हम समीकरण दो में रखने पर, तो x का मान समीकरण दो में रखते हैं तीन, और x, x का मान ये मान है five y plus sixteen upon two, x की है ये रख दिया, प्लस था प्लस लगाया, four y is equal to one. अब इसको सॉल्व करते हो y का मान निकालते हैं, तो तीन का पहले अंदर गुणा कर देते हैं, ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री पाँच पंद्रह वाई सोलह तीन अड़तालीस, forty eight upon two plus four y बराबर एक। या तो हम पूरे में दो का गुणा कर दें या हम एलसीएम ले दो और फिर हल कर दें। तो हम क्या है, पूरे में दो का गुणा कर देते आसानी रहेगी हमें। तो जब इसमें दो का गुणा करेंगे, दो से दो कट जाएगा तो हो जाएगा fifteen y plus forty eight. इसमें दो का गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ हो जाएगा, तो आठ वाई हो गया ये। और इसमें दो का गुणा करें दो एकम दो हो गया। या तो हम लघुत्तम लेकर हल कर सकते थे, या बटे में दो था तो हमने पूरे में दो का गुणा कर दिया तो हमें ये मिल गया। अब वाई वाई को एक साथ रख लेते हैं, ये हो गया fifteen y plus eight y is equal to, ये प्लस का फोर्टी एट है, जब बराबर के उस तरफ जाए तो माइनस का हो जाएगा, तो टू माइनस का फोर्टी एट। फिफ्टीन वाई में एट वाई जोड़ेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री वाई। ये two minus forty eight, minus का बढ़ा है इसलिए आंसर माइनस में आएगा। टू माइनस फोर्टी एट कितना हो जाएगा, फोर्टी सिक्स। अड़तालीस में दो हजार छियालीस से आएगा और माइनस का तो माइनस में रख दिया। अब y का मान निकालना है, तेईस गुणा y है तो तेईस इसके नीचे आएगा, ट्वेंटी थ्री इसके नीचे आएगा, तो y इक्वल टू हो जाएगा हमारा minus forty six upon twenty three. तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, ट्वेंटी थ्री टू सा फोर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा y इक्वल टू माइनस का टू। अब y का जो हमारा मान दो निकला है, टू निकला है, उसको चाहे एक में रख दे, चाहे दो में रख दे, चाहे तीन में रख दे, तो हम तीन में रख देते हैं सुविधा के लिए अपनी। तो समीकरण तीन था हमारा x बराबर फाइव वाई, तो फाइव और y का मान हमारा माइनस टू हो गया, प्लस सिक्सटीन सोलह बटे दो, तो ये हो जाएगा पांच दूनी दस प्लस सोलह बटे दो, फाइव टू जा ten plus sixteen upon two, तो सिक्सटीन प्लस का टेन सब्सट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटीन में टेन जाएगा तो आ जाएगा सिक्स अपॉन टू, और टू थ्री जा सिक्स, दो तीन छः तीन, तो x का मान हमारा तीन निकल आया। तो समीकरण का हल हो जाएगा x बराबर तीन और y बराबर माइनस दो। अब हमें इन समीकरणों को हल करना है, यानी x और y के मान हमको ज्ञात करने हैं। इसको हमने समीकरण नंबर एक मान लिया और इसको समीकरण नंबर दो मान लिया। हल करने की वही विधि, प्रतिस्थापन विधि। हम क्या करते हैं, समीकरण एक से x का मान y के पदों में लिख लेते हैं, क्योंकि माइनस वाई जब उस तरफ जाए तो प्लस का y हो जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा x माइनस वाई जब बराबर के उस तरफ प्लस हो जाएगा तो y माइनस का सिक्स, इसको हम समीकरण नंबर तीन मान लेते हैं। अब x का यह मान समीकरण हम दो में रख देंगे क्योंकि हमने एक से निकाला है, तो हो जाएगा x, तो x का मान कितना निकाला y माइनस सिक्स, तो यहां पर रख देंगे y माइनस सिक्स प्लस वाई था, बराबर माइनस का एट्टीन यानी माइनस का अठारह। यहाँ पे x की क्या रख दिया? Y minus six plus y. तो सॉल्व कर लेते इसको तो y minus six plus y बराबर माइनस का एट्टीन, माइनस सिक्स बराबर के उस तरफ़ ले जाएँगे तो प्लस का हो जाएगा, और प्लस वाई और प्लस वाई तो हो जाएगा प्लस का टू वाई बराबर सिक्स माइनस का एट्टीन, तो ये टू वाई इक्वल टू हो जाएगा माइनस का ट्वेल्व, तो y की वैल्यू निकलेगी टू अपॉन में चला जाएगा तो माइनस का twelve upon two, two six twelve minus का सिक्स, यानी y की वैल्यू माइनस सिक्स निकल आई। Y की इस वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर थर्ड में रख देंगे, समीकरण तीन में रख देंगे तो हमें x की वैल्यू निकल आएगी। तो समीकरण तीन था हमारा x बराबर y माइनस सिक्स, तो y और y की वैल्यू कितनी माइनस सिक्स है और फिर माइनस सिक्स है, y की वैल्यू कितनी माइनस सिक्स है और माइनस सिक्स, तो x इक्वल टू हो जाएगा minus six minus six minus का ट्वेल्व। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, यानी समीकरण का हल हो जाएँगे x बराबर माइनस का ट्वेल्व और y बराबर माइनस का सिक्स।